हेलो गाइज, मेरा नाम है राजू और आप देख रहे हैं education 33। डियर, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि December se padhai करके board exam में 90% मार्क्स कैसे हासिल करें। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखना। तो फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि आपके पास अब बहुत ही कम समय बचा हुआ है, जो कि मात्र दो महीने बचा हुआ है। तो अगर आप चाहते हैं कि इतने कम समय में, यानी कि December से लेकर आप january तक पढ़ाई करके आप Board Exam में 90% हासिल करने के लिए, तो ये वीडियो आपके लिए है डियर फ्रेंड। मैं आपको इस वीडियो में चार टिप्स देने वाला हूं। अगर आपने उस चार टिप्स को फॉलो किया तो आपको Board Exam में 90% मार्क्स आने से कोई नहीं रोक सकता है, ये मेरा दावा है। तो फ्रेंड, सबसे पहला टिप्स है कि आपके पास जितने भी सब्जेक्ट हैं, सभी सब्जेक्ट में एक सब्जेक्ट को पहले चुनें और उसमें ये देखें कि इस चैप्टर में कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिर उसके बाद उस चैप्टर में कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह कर कर के आपको सभी सब्जेक्ट का आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन निकाल लेना है, उसके बाद कॉपी में नोट कर लेना है। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि करना क्या है। अगर फ्रेंड इतना इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो अभी आपने नोट किया, अगर इसका सॉल्यूशन अगर आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपके पास इसका सॉल्यूशन नहीं है तो आप यूट्यूब का सहारा ले सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब पर बहुत ही अच्छे अच्छे टीचर हैं, आप उसकी मदद लें ताकि आपके Board Exam में 90% मार्क्स हासिल होने से कोई नहीं रोक सकता है। तो ये था पहला स्टेप। अब मैं बताता हूँ दूसरा स्टेप। फ्रेंड, दूसरा स्टेप ये है, आप जितना भी क्वेश्चन पहले से पढ़ रखे हैं, जितना भी आपको पहले याद था, हो सकता है कुछ भूल भी गए होंगे और कुछ याद भी होगा, तो फ्रेंड उसको एक कॉपी में नोट कर लें कि मुझे क्या-क्या आ रहा है और क्या-क्या थोड़ा-थोड़ा आ रहा है, और उसका अलग टाइम में रिवाइजिंग कीजिए। इससे क्या होगा फ्रेंड कि आप जो पहले पढ़ रखे हैं वो भी नहीं भूलेंगे, और जो मैंने आपको अभी बताया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकाल के पढ़ना है तो ये भी और दूसरा वो भी, अगर आप दोनों को पढ़ते हैं तो ये आपका पहला स्टेप और दूसरा स्टेप कंप्लीट हो गया। फ्रेंड, अगर आप इतना कर लिए तो आपका 50% मार्क्स तो यहीं से हो गया। और अब मैं आपको बता रहा हूँ तीसरा स्टेप जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, और चौथा स्टेप बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो फ्रेंड, तीसरा स्टेप ये है कि आपको जो नहीं आ रहा है, जो आप नहीं क्वेश्चन पढ़े हैं उसको नहीं पढ़ना है फ्रेंड। पहले आपको इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ना है, उसके बाद जो आपको पहले से याद आ रहा है उसको पढ़ना है, जो आपको नहीं आ रहा है उसको नहीं पढ़ना है, ठीक है। अगर आपके पास एक्स्ट्रा टाइम बच जाता है तो आपको जो नहीं आ रहा है वो पढ़िए, आपके लिए बेटर रहेगा। लेकिन कोशिश करें आपके पास जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपने निकाला उसको पढ़ें, और जो आपको पहले से आ रहा है, जो कि आप थोड़ा-थोड़ा भूल भी गए हैं, उसको पढ़िए। आपका रिवाइजिंग भी होगा और आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी सॉल्व होगा।
और आपको मैं बता दूं कि तीसरा स्टेप में ये भी करना कि आपका जो मतलब प्रीव्यू ईयर क्वेश्चन है, जो कि आपका क्वेश्चन बैंक है, उसमें आप 5 साल पहले का क्वेश्चन बैंक को सॉल्व करना और उसमें देखना कि कौन ऐसा क्वेश्चन है जो बार बार पूछा जा रहा है। जैसे कि अगर आप फिजिक्स में देखोगे तो ओम का नियम, प्रकाश का परावर्तन, प्रकाश का परावर्तन आना ही आना है, ठीक है। तो ये पहला स्टेप, दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप कंप्लीट हुआ। अब बताते हैं फ्रेंड चौथा स्टेप। चौथा स्टेप ये है फ्रेंड कि अब आपके पास 2 महीना बचा हुआ है, ये 2 महीने में आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल ना करें। और फ्रेंड जितना भी मैंने आपको बताया इतना को अगर आप कवर करना चाहते हैं तो आपको 24 घंटे में आपको 17 घंटा देना पड़ेगा। फ्रेंड आपको अब कंसिस्टेंसी बरतना पड़ेगा, क्योंकि अब आपके पास टाइम नहीं बचा हुआ है। तो इतने कम समय में अगर आप चाहते हैं 90% मार्क्स लाने के लिए तो आप इतना चीज़ को फॉलो करने के बाद आप 18 घंटा तक पढ़ाई करना होगा। अगर आपके अंदर वो जुनून और पैशन है तभी आप कर सकते हैं फ्रेंड। अगर आपको नहीं है जुनून और पैशन तो मैं आपको नया वीडियो में बताऊंगा कि आप कैसे पढ़ाई में अपना दिलचस्पी बना सकते हैं। तो आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं, क्योंकि मैं आपको प्रैक्टिकल चीज़ें बताता हूं, मैं कोई आपको मोटिवेशन नहीं देता हूं, क्योंकि मोटिवेशन 2 दिन का होता है फ्रेंड। तो फ्रेंड अगर आप पहला स्टेप, दूसरा स्टेप, तीसरा स्टेप, चौथा स्टेप को अगर आपने इतना फॉलो कर लिया तो आपको 90% मार्क्स Board Exam में आने से कोई नहीं रोक सकता, ये मैं दावे के साथ कहता हूं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर क्वालिटी वाली वीडियो अपलोड होती है। Thank you my dear friend.